एक बार फिर से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने NDA का साथ छोड़ Congress और जेडीयू के साथ मिलकर नई सरकार बनाई है, जिसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव हैं, जिस कारण बिहार चर्चा का केंद्र बना हुआ है। अब जानते हैं बिहार के बारे में। बिहार में विधायकों की कुल संख्या 243 है और टोटल 38 जिले हैं। बिहार की मौजूदा इकोनॉमी 90 बिलियन यूएस डॉलर है और यह सबसे फास्ट ग्रो कर रही है। बिहार के इनकम ऑफ सोर्स की बात की जाए तो सबसे टॉप पर एग्रीकल्चर आता है। एग्रीकल्चर से बिहार को 24 प्रतिशत की आय होती है और वहीं इंडस्ट्री से लगभग 15 प्रतिशत और अदर सेक्टर से 61 परसेंट। बिहार की जनसंख्या लगभग साढ़े दस करोड़ है, जिसमें से चौंतीस प्रतिशत आबादी गरीबी रेखा के नीचे जीती है। इंडस्ट्री और नेचुरल रिसोर्सेज ना होने के कारण बिहार एक गरीब राज्य है। बिहार की लगभग पचहत्तर प्रतिशत आबादी गाँव में रहती है। रोजगार की बात की जाए तो बिहार में अनएम्प्लॉयमेंट लगभग 20 प्रतिशत है और यह आगे और भी ज़्यादा होने की उम्मीद है। बिहार में इनकम का सबसे बड़ा सोर्स एग्रीकल्चर है और एग्रीकल्चर एक प्रकार का अस्थायी रोजगार होता है। वहीं बिहार का शिक्षा स्तर लगभग 70 प्रतिशत है। वर्तमान में बिहार का शिक्षा स्तर बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की बात की जाए तो वहाँ बिहार को 0.57 की रेटिंग मिली है, जो कि मध्यम स्तर में आता है। अब बात करते हैं बिहार की राजनीति की। बिहार की राजनीति में चार पार्टियां सबसे बड़ी हैं, जिसमें है बीजेपी, जिसको चौहत्तर सीट मिली पिछले चुनाव में, जेडीयू जो नीतीश कुमार की पार्टी है, इन्हें मिली तैंतालीस सीट, RJD जो लालू यादव की पार्टी है उसे पचहत्तर सीट मिले और वहीं Congress को उन्नीस सीट मिली, बाकी में अन्य है। बीजेपी और नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू और कुछ छोटी पार्टियां मिलकर NDA की सरकार बनाई थी। बीजेपी एक राष्ट्रीय पार्टी है और केंद्र में इसकी सरकार है। बीजेपी के साथ गठबंधन में रहने से नीतीश कुमार को अपनी पार्टी जेडीयू की पकड़ जनता में कम होती दिखाई दे रही थी और सारा श्रेय बीजेपी की तरफ जा रहा था। बिहार राज्य की तरफ से नीतीश कुमार की कुछ मांगें थीं, जो कि बीजेपी की सरकार होने के बावजूद भी इनकी मांगें पूरी नहीं की जा रही थी, जिस कारण नीतीश कुमार ने NDA का साथ छोड़ना उचित समझा और फिर Congress, जेडीयू और RJD ने एक साथ मिलकर बहुमत बनाया और बिहार में अपनी सरकार बनाई। अब बात करते हैं इस पर क्या संवैधानिक रूल लगाए जा सकते हैं। जहां तक दल बदल कानून का बात किया जाए तो जेडीयू एक अलग पार्टी थी और बीजेपी एक अलग, अर्थात दोनों के विधायक अपनी अपनी पार्टी की तरफ से चुनाव लड़कर विधायक बने थे, अर्थात इन पर दल बदल कानून लागू नहीं किया जा सकता। यानी नीतीश कुमार ने कोई पार्टी नहीं छोड़ी, बल्कि अपनी पार्टी को गठबंधन से अलग किया है और यह संवैधानिक रूल से गलत नहीं है। इससे पहले नीतीश कुमार ने कई बार पार्टी और पद छोड़ा है, जिस कारण उनमें स्थिरता कम दिखाई दी, बल्कि बीजेपी एक ही पोटेंशियल पर बनी रही, जिस कारण बीजेपी में स्थिरता और जनता में पकड़ दोनों ही बरकरार है। अर्थात इससे राज्य स्तर और केंद्र स्तर दोनों पर बीजेपी को कोई नुकसान नहीं। वहीं नीतीश कुमार ने अपने कार्यकाल में बिहार में शिक्षा स्तर, बिजली, जल, सड़क और कानून सब में अच्छा काम किया है, जिस कारण नीतीश कुमार की पकड़ बिहार में सबसे अधिक है। अब आगे बिहार की राजनीति क्या रंग लाती है, आगे देखेंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहें, स्वस्थ रहें और सुरक्षित रहें। धन्यवाद।